अखंड जर्पन न्यूज में आपका स्वागत है। आखिर पुलिस से क्यों दूरिया बनाए हुए है सत्यम का परिवार। बुलाने पर ठाने नहीं आया सत्यम का पिता राहुल। प्राया देखा जाता है कि समाज में किसी परिवार से जुड़ी कोई घटना घट जाती है। तो परिवार के लोग सड़क से संसद तक का सफर करते हैं। धरना प्रदर्शन से लेकर हर अस्तर पर उतर जाते हैं। लेकिन एक ऐसा परिवार जिस परिवार से 11 माह का मासूम चोरी हो जाता है। लेकिन वह परिवार और उसका पिता बुलाने पर भी पुलिस के सामने नहीं आता वह पुलिस से दूरियां बनाये हुए है। आखिर क्यों यह सोच कर पुलिस भी हैरान है जौनपुर जनपत के मुगराबासापुर थाना छेत्र लौपंडित के पूरा गाउं में 5-6 सितंबर की रात मासूम बच्चे की चोरी की घटना घटी थी बच्चा घर के बाहर उसारे में अपनी परदादी प्रेमा देवी की गोद में सो रहा था उसी समय अज्ञात चोर पहुँचा और उसे उठा ले गया घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची घेराबंदी की गई तीन किलो मीटर रेडियस एरिया में च्छान बीन की गई लेकिन उसका कहीं कोई सुराग नहीं मिला दूसरे दिन डाग स्कॉयट पहुचा डाग स्कॉयट से भी सर्च कराया गया लेकिन जब डाग स्कॉयट पहुचा तो उस समय पिता राहुल घर छोड़ कर दूर हट गया पुलिस राहुल को खोन करके घर बुलाई लेकिन जब तक डाग इसक्वायट घर पर मौजूद था राहुल वहां नहीं पहुचा जब डाग इसक्वायट घटना का खुलासा करने में नाकाम हो गया और वापस लोट गया तब राहुल घर पहुचा पुलिस को उसका यह बेवहार समझ में नहीं आया और पुलिस उसे ठाने ले आई घंटों पूश्टाच किया पुलिस से की गई पूश्टाच में उसने अपने कुछ पडोशियों पर संदेह भी जताया लेकिन वह स्वयंग पुलिस के संदेह के घेरे में बना हुआ है जाज कर रही पुलिस टीम भी हैरान है कि आखिर वह डाग स्कौाइट पहुंचा तो हट गया बुलाने पर थाने नहीं आता मामला संबेदन सील होने के कारण पुलिस भी कड़ा अवख नहीं अक्तियार कर पा रही है जाज टीम को परिवार का अपेखित सहयोग नहीं मिल पा रहा है जिसके कारण घटना का परदा फांस मुश्किल हो गया है देश प्रदेश की खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद